तो गाइस मैं हुआ की तोरह आप देख रहे हैं रिस्लिंग फैन्स नेटवर्क सुरू करते हैं सबसे पहले जैक राइडर एके मैट कारडोना से तो मैट कारडोना को लेके भाई कब से अपडेट आ रहे है कि डवी डवी के अंदर आ सकते हैं फिर लोग कहते हैं कि नहीं अभी मंडे नायट रॉक एंदर ड्राफ्ट के लिए और पिक्स एनाउंस होगी ऐसे मैट कारडोना एक ट्वीट करते हैं आप लोग देख सकते होगे यहां पर ट्वीट के अंदर कैपसन में कुछ भी ने लिखा वा था सिंपली एक ग्राफिक पोस्ट करी है उनके पहले सद्वाले द्राफ्ट से तुर्व ड्राफ्ट जो था हैं और जापर जब वो स्मैक़्डक के अंदर कीए गया थे वह वाली ग्र्फिक है यह आपर कोई भी कैपसन वकोतरा है इन्होंने नहीं लिकां तो बिसे कर रहें कि ड्राफ्ट के अंदर यह वी ट्राफ्ट के लिए और सही बता रहा हूँ भाई अगर यह फिर से मजाग करते हैं मजाग तो नहीं लगता मुझे लगता है क्लाउट के लिए करते हैं अगर फिर से क्लाउट के लिए चीज करते हैं तो इसके बाद मैं मैं अट काडोना की नीज नहीं कवर करने वाला हूँ क्योंकि multiple times हो चुका है कि हम लोग इस चीज को cover कर रहे हैं यह खुद से post करते हैं उसके बाद return नहीं होता है एक आदमी समझता है कि हाँ news sources की report गलत आ रही है लेकिन यह खुद से tease करके खुद से सारी चीजे करके फिर नहीं आते हैं और साथ इनके tease पर हम लोग नजर डाल सकते हैं अच्छे से क्योंकि ब्रेवाइट करेंटली डवी के अंतर ही है और कुछ दिनों में return हो नहीं है आज ना हो कल ना हो कभी तो होगा परसू होगा ऐसे में क्या हो है रिसेंटली ब्रेवाइट ने अपने ट्विटर पे एक ट्वीट लाइक करा है जो कि कोई बहुत ऐसी बरी बात नहीं है लेकिन फिर भी बताने लाइक है तो आपको बताता हूँ डेविड अभी ने एक ट्वीट करा था जो कि है न्यू वर्ल्ड हविवेट चैंप्स को लेकर जहां पर announcement थी कि हम लोग नए वर्ल्ड हविवेट चैंपिन को crown करेंगे नाइट ऑफ चैंपिन के अंदर अब इस वाले ट्वीट को ब्रेवाइट ने लाइक करा है इस चीज के लिए बहुत दूर है अभी अभी पहले करेक्टर को प्रॉपर बिल्ड करना परेगा उसके बार भी जीतेंगे नहीं जीतेंगे वह नहीं पता लेकिन ब्रेवाइट ने इस चीज़ को लाइक करका दिखा दिया है कि सारी चीज़े डवीड़ी के साथ उनकी सही है और में इस कब होंगे रस्लिंग ब्लॉग उसोज़ एंड सोलो वर्सेज मैट एंड केविन एंड सेमी यह वाला मैच वह ओपन करेगा बैकलस को यानि कि यह वाला मैश किक औफ करेगा बैकलस को मुझे लगाते है में इवेंट हो सकता है क्योंकि पॉसिबली यहां पर ब्लड लैन कोडी वर्सेज ब्लॉग और भी एंडियों को मिल जाएंगे लाइक रॉलिंस वर्सेज ओमास हो गया ब्यांका बिलर का मैच वैच आपको कार्ड के बीच में देखने को मिल जाएंगे वहाल वह किक आफ करेगा बैकलस भी तो मैं आपको बताऊंगा फिर आगे पडरते हैं बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि सेथ रॉलिंस को लेके सेथ रॉलिंस धीरे-धीरे क्राउड में इतने जादा ओवर होते जा रहे हैं कि डवी डवी का सो हो ना हो भाई लोग उनके थीम सौंग को कहीं पर भी गाने लग रहे हैं रिसेंटली सब्वे में सब्वे एक स्टेशन टाइप का होता है वहाँ पर लोग सेथ रॉलिंस के थीम सौंग को गा रहे थें वीडियो क्लिप तो मैं प्ले नहीं कर सकता कॉपी राइट इसूस की वजा से लेकिन मैं आपको स्क्रीन सोट्स दिखा सकता हूं टुटर पर सब्वे से खतरनाक सीन हो गया बाई सेथ रॉलिंस के लिए और वर्लड यवीड चैंपर सब्सक्राइब करेंट रॉलिंस की बात की है तो मेश्च वर्सेश हील डू मैंक एंटायर देखने को मिल सकता है वर्ल्ड हभी वैड चैंपर सब्सक्राइब लिए इसके चांसेस है क्या रिपोर्ट है वो मैं आपको बता दूँ रिपोर्ट है जरुनी उसकी तरफ से सेथ वर्सेश हील डू बिंग प्लैंट फॉर्ड वर्ड वर्ड चैंपर सब्सक्राइब तो प्रबैबली आपको इनका मैच देखने को मिल सकता है यहां पर नोट करने वाली चीज यह है कि हील डू मैकेंटाय इंट को ट्राफ किया गया है मंदणाय प्राह में जब रेटर्न करेंगे तो मेबी वह हील कैरेक्टर के साथ आ सकते हैं कि इस रिपोर्ट को देख रहा है । इस हिसाब यह रोमन वाज़े भी रोमन कौन सा है यह रहते थे लेकिन फिर भी गाज अभी एक रीटाइन को लेकर अपडेट है तो रोमन रेंज अभी कुछ टाइम तक मिसिंग ही रहेंगे नाइट ऑफ चैंपिंस से कुछ टाइम पहले वह वापस आएंगे और उसके बाद नाइट ओफ चैंपिंस में पाटिसिपेट करेंगे तो बस रोमन को लेकि यह अपडेट है और आईप साब को वीडियो से इंफॉरमेशन मिली हो तो आपको लाइक कर सकते हैं सेर कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस् सब्सक्राइब काफ इंट्रस्टिंग वीडियो में